नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। कासगंज उपचार के दौरान युवक की हुई मौत। बीती 12 जनवरी को अपने ही घर में संदिग्ध परिस्थितियों में घायल अवस्था में मिला था युवक। तेजधार हथियार से युवक की गर्दन पर हुआ था हमला। बीती देर सायं हुई सत्यवीर की आगरा में मौत। परिजनों ने लगाया गांव की एक नामजद व एक अज्ञात युवक पर आरोप। बीते कुछ दिन पूर्व नामजद अजय से युवक का हुआ था विवाद। सहावर कोतवाली के गांव शेखपुर नरे का मामला। BCN NEWS के लिए कासगंज से फहीम की रिपोर्ट। हापुड़ में किसानों और राष्ट्रीय सैनिक संस्था के पदाधिकारियों ने दिल्ली लाल किले पर हुई हिंसा का विरोध करते हुए असामाजिक तत्वों का पुतला फूंककर आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है और धरना दे रहे किसानों का जायज मांगों पर अपना समर्थन किया है। किसानों ने लाल किले पर धार्मिक झंडा फहराने वाले असामाजिक तत्वों को फांसी और गोली मारने की मांग करते हुए असामाजिक तत्वों का पुतला फूंककर अपना विरोध जाहिर किया है। लाल किले पर धार्मिक झंडा फहराने वाले के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की गई है। बता दें कि किसानों और राष्ट्रीय सैनिक संस्था के पदाधिकारियों ने स्वर्ग आश्रम रोड पर बैठक करने के बाद लाल किले पर हुई हिंसा की निंदा करते हुए आरोपियों पर सख्त कार्रवाई की मांग की है। साथ ही किसानों पर हुए मुकदमे को लेकर जांच करने के बाद की कार्रवाई की मांग की है।
ये जो पुतला फूका है, जिन्होंने भी ये हरकत की है, जो वहाँ पे जिसने हमारे राष्ट्रीय ध्वज को जो उसका अपमान किया है और अपना विशेष जो ध्वज वहाँ फहराया है, ये जो है इसकी राष्ट्रीय सैनिक संस्था जो है कठोर निंदा करती है। और इसीलिए जो है हमारी पूरी संस्था में हमारी मातृशक्ति भी है, महिला भी हैं, युवा भी है, युवा भी हैं, सब इसकी कठोर निंदा करते हैं।
BCN NEWS के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। लखीमपुर खीरी जिले में पड़ रही सर्दी के कारण घने कोहरे पड़ रहे हैं, जिससे आए दिन वाहनों की आपस में टक्कर हो रही है या फिर वह पलट रहे हैं, जिसके कारण लोगों की मौत का सिलसिला जारी है। वहीं एक बार फिर घने कोहरे के कारण कार व ट्रैक्टर ट्रॉली की आपस में टक्कर से एसएसबी जवान की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। जानकारी के अनुसार पूरा मामला लखीमपुर खीरी जिले के पलिया कोतवाली क्षेत्र के संपूर्ण नगर मार्ग के गदनिया गन्ना क्रय केंद्र के पास का है, जहां पर भारत नेपाल सीमा की उनतीसवीं वाहिनी के एसएसबी कंपनी के कांस्टेबल पर तैनात जवान विवेक कुमार निवासी शामली उत्तर प्रदेश अपनी कार से वापस अपने कैंप जा रहे थे कि घने कोहरे के कारण उनकी कार सामने से आ रहे ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। टक्कर इतनी जोरदार थी कि कार व ट्रैक्टर ट्रॉली के परखच्चे उड़ गए। वहीं मौके पर ही जवान की दर्दनाक मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर भारी भीड़ जमा हो गई, जिसके बाद ग्रामीणों द्वारा घटना की सूचना मिलते ही आनन फानन में मौके पर उनतीस वाहिनी एसएसबी कमांडेंट मुन्ना सिंह व संपूर्णा नगर थाना प्रभारी सुनील सिंह पहुंच गए। साथ ही इसके अलावा मौके पर पीआरबी 112 के सिपाही भी मौके पर पहुँच गए, जिसके बाद कार में फंसे जवान के शव को बामुश्किल कार से बाहर निकाला गया। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर शव का पंचनामा भरवाकर शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला मुख्यालय भेज दिया गया। मथुरा भारतीय किसान यूनियन प्रवक्ता राकेश टिकैत के भावुक अंशों ने किसान में जोश भर दिया है। किसान फिर से आर पार की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो गए हैं। शुक्रवार को गोवर्धन क्षेत्र के गांव भवनापुर में किसानों ने महापंचायत का आयोजन किया गया, जिसमें किसानों के हक की लड़ाई लड़ रहे भारतीय किसान यूनियन प्रवक्ता राकेश टिकैत के समर्थन में साथ खड़े होने के साथ साथ कई बड़े फैसले लिए गए और बीजेपी सरकार के खिलाफ खुलकर सामने आने का ऐलान करते हुए कहा कि चुनाव के दौरान बीजेपी प्रत्याशी को गांव भवनापुर में घुसने नहीं दिया जाएगा। महापंचायत में किसानों ने आंदोलन की बनाई रणनीति और जल्द दिल्ली कूच करने की बात कही। गणतंत्र दिवस के दिन दिल्ली में ट्रैक्टर रैली के दौरान हुई हिंसा के बाद किसान आंदोलन के खत्म होने से कयास लगने लगे थे। उत्तर प्रदेश सरकार ने भी गाजीपुर बॉर्डर पर आंदोलनरत किसानों को हटाए जाने का आदेश भी दे दिया था, लेकिन राकेश टिकैत की भावुक अपील के बाद पूरा सीन ही बदल गया। भावुक अपील के बाद गोवर्धन क्षेत्र के किसानों ने आर पार की लड़ाई का ऐलान कर दिया है। यहाँ हो रही महापंचायत में बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। किसान नवल सिंह ने कहा कि गांव भवनापुर में राकेश टिकैत के समर्थन में महापंचायत हुई है। कई फैसले लिए गए हैं, जिसमें राकेश के हाथ मजबूत करने के लिए शनिवार को किसानों का जत्था दिल्ली को कूच करेगा। किसान राम प्रकाश ने कहा कि सरकार ने अपने ही लोगों से लाल किले पर झंडा फहराया है और राकेश टिकैत पर झूठे आरोप लगाकर दिल्ली बॉर्डर से हटाने का प्रयास किया जा रहा है। उन पर जुल्म और अत्याचार ढहा रहा है। अगर सरकार एवं पुलिस प्रशासन उनके साथ कुछ गलत करता है, किसान चुप नहीं बैठेगा। किसान विजेंद्र सिंह ने कहा कि किसानों पर सरकार काले कानून को थोपना चाहती है, ऐसा होने नहीं दिया जाएगा। अगर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता एवं प्रत्याशी गांव आएगा तो उसे घुसने नहीं दिया जाएगा। अगर योगी सरकार में दम है तो अपने पार्टी नेताओं को गांव में घुसकर दिखाए। किसान राम प्रकाश तेवतिया ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सरकार भूल रही है कि किसानों ने ही भारतीय जनता पार्टी को केंद्र और राज्य में बैठाया है, या संभल जाए, अन्यथा हटाने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। रणवीर सिंह और बाबुल ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सरकार किसान मजदूर पर षड्यंत्र के तहत वार करके भारत को कमजोर कर रहे हैं। फायदा सिर्फ देश विरोधी ताकतों का होगा। किसानों के ऊपर काले कृषि कानून को थोपना नहीं चाहिए।
पंचायत यही है, काले कानून सरकार जबरदस्ती किसानों के ऊपर थोपना चाहती है। किसान नहीं चाहता ये काले, काले कानून हमारे ऊपर थोपे जाएं। अरे हम मना कर रहे हैं आपसे, किसान पूरा देश का मना कर रहा है कि काले कानून वापस लो। इस सरकार को क्या जरूरत पड़ी है जबरदस्ती किसानों को?
ये इस संदर्भ में हुई है कि राकेश टिकैत जी को दिल्ली बॉर्डर से और झूठे आरोप लगा करके अपने ही आदमी उसमें घुसा करके अपने ही आदमियों से झंडा फहरवा करके उसे वहाँ से हटाया जा रहा है, उस पर अत्याचार किया जा रहा है। अगर राकेश टिकैत को कुछ हुआ तो ज़रूरत पड़ी तो हम दिल्ली तक पहुँचेंगे और हमारा राकेश टिकैत जी को पूरा समर्थन है। राकेश टिकैत जिंदाबाद।
जय जवान। ये हमारी किसानों की पंचायत है और हम सब एक हैं। टिकैत जी के हाथ मजबूत करेंगे और दिल्ली भी जाएंगे। और जाएंगे नहीं, हम कल सुबह सात बजे यहाँ से प्रस्थान कर देंगे। हम अपने टिकैत जी को कभी निहत्था नहीं छोड़ेंगे। अब हम उनके हथियार बन करके उनके साथ रहेंगे।
BCN news के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। पच्चीस हजार का इनामी देहात कोतवाली पुलिस ने किया गिरफ्तार। बुलंदशहर की देहात कोतवाली पुलिस को मिली बड़ी सफलता। पच्चीस हजार का इनाम घोषित अपराधी इमरान मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार। गौकशी की घटना में वंचित चल रहा था अपराधी। बीती रात मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने घेराबंदी करते हुए मुठभेड़ के बाद इनामी को किया गिरफ्तार। बुलंदशहर कोतवाली देहात के ट्रांसपोर्ट नगर की घटना।
ये थाना कोतवाली देहात में दरियापुर निवासी इमरान नाम का एक शातिर कुख्यात गोकस है, जिसकी गिरफ्तारी पुलिस मुठभेड़ में की गई है। इस पर पच्चीस हजार रुपये की पुरस्कार राशि घोषित थी। पूर्व के भी आपराधिक मुकदमे इसके विरुद्ध दर्ज है।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।